वेलकम तो दे नेट्रल हेल्थ विद्ट रॉब्ल समद नाजरीन आज का जो मोजो है और ये मोजो बड़ी आहम है अम तरीन मोजो है स्ट्रेस एंड इंजाइटी स्ट्रेस एंड इंजाइटी तकरीबन हर इनसान को किसी ना किसी दोर में कही ना कही होते हैं ये दोनों इतने बत्तरीन मसाइल है जो के इनसान की जिन्दगी को इन्तिहाई बुरी तरफ और बहुत गलत तरफ ले जाते हैं और ये स्ट्रस बहुत बुरी बीमारी है इन्साइटी जो है एक बहुत बड़ा मसला है और आज कल लोगों में बहुत ज्यादा है तकरीबन आज स्ट्रस और इन्साइटी नाइन्टी नाइन परसंट लोगों में स्ट्रस देखा गिया है और स्ट्रस जो है ये एक बहुत बुरी बीमारी है अब हम आते हैं सबसे पहले स्ट्रस पे कि स्ट्रस क्या है स्ट्रस किसे आसबी दमागे दबाव को कहते हैं जो आपको धबाव यानि आप पर होती है कि दबाव ये नेगिटिव और पॉजिटिव दोनों होती है एक तो हम हर वक्त हर लहिज़ा दबाव में हैं हर वक्त दबाव के दो एकसाम है एक वो किसम जो के हम हमेशा किसी चीज़ की दबाव में हैं मुसाल की तोर पे इन्वार्मेंट के दबाव में हैं हम दबाव में हैं कि हमें अपनी फराइस को सरांजाम देने होते हैं हम इस दबाव में हैं कि हम अपनी बहुत से काम को करना होता है इस दबाव को हम वो स्ट्रेस नहीं कह सकते हैं वो दबाव नहीं कह सकते हैं ये तो हमारी फर्ज है अच्छी तरी की हम सरांजाम दे सकते हैं कुछ दबाव होते हैं जो महलक यानि जो बत्तरीन और जो नाकिस दबाव होते हैं और मसलसल रहते हैं उसी कहते हैं स्ट्रेस और स्ट्रेस जो है आजकल तकरिबन बहुत से लोगों में है क्योंकि आजकल मशिनी मसनुए दुनिया है और इस दुनिया के साथ रहते हुए कहीं न कहीं हम स्ट्रेस का शुकार है दबाओ के शुकार है बहुत ज्यादा हम अब बीजी और अन नैट्रिल लाइफ उजाने के वज़े से हम स्ट्रेस के शुकार है और सु दबाओ होते हैं हमारे सर पे और दबाओ हमेशा जब मसलसल रहते ही यह स्ट्रेस यह डिप्रेशन के अलामत एक एक यानि बाइस बन सकते है डिप्रेशन के और शदीद डिप्रेशन में इनसान को ले जा सकते है हर चीज़ को लोग कहते हैं कि शायद डिप्रेशन है छोटी सी परेशानी हो जाती है तो वो समझते हैं कि शायद हम डिप्रेशन का शुकार हैं मगर डिप्रेश का depiction एक अलग दुनिया है छोटे से attention हो तो वो कि यथी पश हैं Damn Skulle को पहर सके चुनकि awareness नहीं है dertिशन istress anxiety कर लोगों को aware नहीं है के वो कैसे पहचाने stress को anxiety कैसे पहचान सके depression को कैसे पहचान सके वागी नस्याति मसाहिल को कैसे पैचान सकते हैं क्योंके ज्यादा गाइडन्स नहीं है इस वजह से इन्सान अपनी बीमारियां है वो ना समझे बगार बटेकत रहते हैं मालजीन पे इधर से उधर इलाज नहीं होता है मुछतिक लोग मुछतिक किसम के तरीके प्रिम्ट इस्टियूफं मैं आपको बताँ गा जिसकी नहीं मैं लड़ मैं जोआ किसे ओप सकते हैं कभी कभी होने भी चाहिए वो नहीं कर सकता है मसला हमने मैनत करना है हमने आगी बढ़ना है हमने जिन्दगी में कुछ करना है तो कुछ हमारे एम है हमारे गोल से जो हमें अचीव करना है अगर उस स्ट्रेस में है आप तो इसका मतलब है आप आगी बढ़ना है वो स्ट्रस जाने अपने उपर मन्फी अपने उपर लेना वो सही नहीं है अगर आप मन्फी उपर लेते हैं माईसी उसमी और बहुत से आपको नफस्याती तोर पे आप अपने आपको दबाओ में रहता है खुश नहीं रहता है काम्याबी पे आपकी फोकस नहीं है तो वाकिए आप स्ट्रस की शिकार हो जाते हैं स्ट्रस को जानना बहुत जरूरी है अभी इसी पर बात करते हैं असलाम कौन बात करें हैं कहां से जी रावबपेंडी से मैं गुलाग बात कर रही हैं जी ये स्ट्रस एंजाइटी मैं यह बात करना चाहरी थी, कि आपका टॉप्डी का वड़ा फुच्छा साथ और यह नहीं है, यह तो हर्थ आप ठेला हुए है तो आपकी बात को सुनने के बाद मैं काफी प्रसुई तो मैंने का कि मैं भी इसने शाला आप शेयर करूँ इसलिये है कि हम लोग ले लिया है आप समझते हैं कि हम ने बहुत जयादा जिम्मदरे लिए हैं कि क्या आप अच्छा ए लेवल बच्चों को ए डाव लाना चाहिए वालना है तो स्टेटर सेंबल अपना ये पर करा रहना है हमने गारी लागी रस नहीं है हम बाइक दे सकते हैं इस तरह कि ये जुबाते हैं ना ये हमने अपनी साथ़ी को छोड़ के ना हमने स्टेस तो इस तरह से फ्ने उबर जादा ह oddघ एक लागी झाएशी करें देखें ये तो चाहते हैं इसको स्टेस नहीं कह सकते है ये तो हमारा चाहता है हमारे एम है और घुबारी यानी वो जो खराब स्ट्रेस ए इसको Anschोट ऑम ऑरत्श अन्हे थो को स्टेस है उसी कहते हैं जो के आपको पर जो बीमारी के सुरत में हम लेते हैं कोई भी चीज बीमारी के सुरत में लेते हैं और हम यह नहीं चाहते हैं कि मुसाल हम जो चीज हासल करें उन्हें हमें मेनत करना है अपनी दमाग को इस्तेमाल करना है ये फिलाहतों को इसमार करना इसका जो दबाव थोड़ा बहुट इसान पर होती है इसी स्ट्रस नहीं कहते हैं इसी एक छो है ना wein-ग चाहत कहते है और मैनद करना पड़ता है ठकावर्ट कभी-कभी अच्छे होता है जस्मानी बहुत अच्छ होता है जी इस्ट्रस को चले जिस्ट पर मैंने जील साइंसिस के आवाले साथ के बुस्ट पढ़ी है लेकिन मुझे आपी देखे पास में चैने आई किस तरह अटेंट करूं जी बिलकुल आप लाहूर इसलामबाद और कराची में हमारे सेमि च्रिडूल बी होती है ठीक है जी ये thank you very much thank you allah जे आप स्ट्रस का बात हो रहते हैं अब हम आते हैं anxiety पर anxiety एक आज करीं इंसायटी बहुत से लोगों को ए बहुत से दुन्या को लाहा गर क्योंकि anxiety इस वजे से कि हमने future में अभी जो बात कर रही थी यह बात यह था कि कॉलर जो बात कर रही थी वो बात यह है असल में यह इंसाइटी कहते है इसको स्ट्रस नहीं कहते है स्ट्रस एक अलग चीज़ है इंसाइटी अलग चीज़ है कि फिचर में जो भी कुछ है मुझे मिलने चाहिए उसकी बारे में घबराहट होते हैं उनको कि पता नहीं होगा मुझे नहीं होगा क्या होगा नाकाम हो जाएंगे और बहुत बुरा हो जाएगा उनको इंसाइटी कहते हैं यानि ठीक है नेगिटिव एंड पॉजिटिव चिज़ों को समझना बहुत जरूरी है मगर उसको मनफी लेना उसे इंसाइटी कहते हैं यानि उसको मनफी तोर पे और हमेशा अपने उपर हमेशा जहन में रखना नेगिटिव जो फ्यूचर में हम कोई इवेंट कोई भी चीज़ करना चाहते हैं मसाल के तोर पे एक शफसे जो पढ़ना चाहते हैं पढ़ने के बात है स्टुडिज के बात अब एक शफसे इमतिहान में नाकामी का सोच रहे हमेशा तो वो इंसाइटी का शकार हो जाते हैं वो सोचते हैं कि मैं नाकाम हो जाओंगा नाकाम हो जाओंगी और इस तरह के इमतिहानात की जो हालात होते हैं और इस तरह हर इंसान इमतिहान में हैं क्योंकि आज सिर्फ बच्चे नहीं दूसरे लोग भी इंतिहान में हैं जो बड़ी लोग है वो भी बड़ी इंतिहानात में है बिजनस का उनका है और रिश्टों का है जो रिलेशनशिप्स है उसमें नाकामियों के उनको होती है कभी कोई गलत बात कह देते हैं तो वो इतना अपने पर स्ट्रस लेते हैं कि फ्यूचर में पता नहीं इसका नतीजा क्या होगा फ्यूचर में मैं फेल हो जाओंगा फेल हो जाओंगी और वो मुझे क्या हो जाएगा इस तरह कि उनको एक कॉन्फिडन्स के अपने आपको भी डाउन करता है और anxiety का भी शिकार हो जाता है, stress का भी शिकार हो जाता है ऐसे लोगों को चाहिए कि वो मैं तरीका बाद में बताओंगा इंशाला जरूर कि सबसे पहले जानना जरूरी है कि anxiety क्या है anxiety past के भी कुछ चिज़े जो वाकियात होती है उसका भी है past की जो वाकियात है और future की जो वाकियात है future में जो भी आने वाला है उसके बारे में भी है लेकिन past में भी कुछ ऐसी जगों पे हमें गबराहट होते है जहां हम से कुछ गल्टियं होई या कुछ बूरा हुआ या किसी ने बूरा किया इस events को जो पीछे हो चुकी है वो पे इनसान को ये future में तसवर करते है कि future में शायद मुझे बहुत बूरे वक्त आने वाला है क्योंकि past में जो मैंने बुराहट हैं कि तो future में भी मुझ से होंगे लाजमी होंगे उनके तसवर में उनके mind में ये होते है कि फलाँ जगे पर मुझ से ये गलती हो जाएंगे फलाँ जगे पर मेरे साथ ऐसा होगा future मेरे bright नहीं होंगे future मेरे खराब होंगे और मेरे खराबिया आते रहेंगे और पुराया आते रहेंगे जिदागी में और उस पे जब इनसान फोकस्त रहते हैं तो उस सुरत में इनसान के जिन्दगी बहुत जीरिन तरफ ले जाते हैं यानि इनसान बहुत ज्यादा स्ट्रस में जाते हैं, इनसाइटी में जाते हैं, नाकामिय में जाते हैं कि नाकामियों में जब इनसान जाते हैं तो नाकामियों में कई यह होते हैं एक कॉल होड़ पे हैं